Hello everyone, welcome to Beginners Bank. तो आज की क्लास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉलिटी क्वेश्चंस। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और ये आपको टेस्ट भी करेंगे कि आपकी पॉलिटी आपको कितनी तैयार है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, UPSC या फिर कोई स्टेट पीसीएस या फिर EPFO, आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, इसके अलावा भी जितने भी एग्ज़ाम हैं जिसमें पॉलिटी आती है, उन सब एग्ज़ाम्स के लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है क्योंकि इसमें हम बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं पॉलिटी के, और आप अपने आप को यहाँ पर टेस्ट भी करेंगे और आप देखेंगे इसको एक बार अटैम्प्ट करने के बाद कि आपको अभी तक कितनी पॉलिटी तैयार हो गई है और कितनी अभी आपको तैयार करनी बाकी है। तो ये जो एक मैंने सीरीज़ स्टार्ट की है कि हम बीच-बीच में आपके लिए इसी तरीके की वीडियो लाएंगे जिसमें हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। हमने स्टार्ट पॉलिटी से किया है, बट इसके बाद हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, इंग्लिश और भी जो Subjects हैं जो कि खास तौर पर UPSC में पूछे जाते हैं या फिर स्टेट पीसीएस में पूछे जाते हैं और अभी हाल ही में EPFO में भी पूछे जाएंगे, उनकी हम एक सीरीज़ बनाने की कोशिश करेंगे ताकि आगे आने वाले जो भी एग्ज़ाम्स आप देने वाले हैं उसमें आपको एक आइडिया रहे कि क्वेश्चंस को इस तरह पूछा जाता है। क्योंकि मोस्टली क्या होता है कि हम थ्योरी को तैयार कर लेते हैं लेकिन एमसीक्यू किस प्रकार के फॉर्मेट में आते हैं हमें अच्छे से नहीं पता होता। तो इसका एक हमें आइडिया मिले ताकि जो हम अपनी तैयारी चला रहे हैं वो हमारी एक प्रॉपर वे में चले। तो ये पूरे के पूरे एमसीक्यू फॉर्मेट में होने वाली है और इसकी जो पीडीएफ है वो आपको हमारे टेलीग्राम पे मिलेगी बिल्कुल free of cost with answer. तो आप टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कर लें और टेलीग्राम का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो एक बार आप डिस्क्रिप्शन को ज़रूर चेक कर लें। तो चलिए अब लेट नहीं करते हैं, शुरू करते हैं और आप मेरे साथ देखिएगा कि आपको कितने क्वेश्चंस आते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, A federal structure of India was first put forward by the, देखिए जो फेडरल स्ट्रक्चर है इंडिया में जो आया वो पहली बार किस एक्ट में आपको देखने को मिला? Act of 1909, act of 1935, act of 1919, act of 1947। तो जो फेडरल स्ट्रक्चर जो कि हमने लिया है फॉरेन कंट्री से, आप जानते हैं कि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना है वो ज़्यादातर विदेशों से लिया गया है, यानी उसमें कई ऐसे लॉज हैं, कई ऐसे एक्ट्स हैं जो कि फॉरेन कंट्रीज से लिए गए हैं। तो जो फेडरल स्ट्रक्चर है वो भी फॉरेन कंट्री से ही लिया गया है। किस फॉरेन कंट्री से लिया गया है अगर आप जानते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताएं। तो फेडरल स्ट्रक्चर इंडिया का पहली बार जो फॉरवर्ड हुआ, यानी जिस एक्ट में हमें देखने को मिला, वो मिला एक्ट ऑफ 1935 में। बी ऑप्शन हमारा यहाँ पर सही हो जाता है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Preventive detention means, preventive detention किसे बोलते हैं? Detention for interrogation, detention after interrogation, detention for cognizable offence, detention without interrogation. तो देखिए सबसे पहली बात तो हमें ये जानना पड़ेगा कि ये प्रिवेंटिव डिटेंशन का मतलब क्या होता है। प्रिवेंटिव डिटेंशन का मतलब ये होता है कि मान लीजिए कि जब किसी को अरेस्ट किया जाता है तो बिना किसी सबूत के जब हम अरेस्ट करते हैं, लेकिन हम वो अरेस्ट कब करती है पुलिस? वो तब करती है जब उस पुलिस को ऐसा शक हो कि इस व्यक्ति ने कोई बहुत ही क्रिमिनल एक्टिविटी की है, किसके खिलाफ? कंट्री के खिलाफ, देश के खिलाफ कोई ऐसा काम ये करने वाला है जिसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है कि यदि नहीं जाना गया तो देश में कोई बहुत, तो देश में कोई बहुत बड़ा इंसिडेंट हो सकता है, बहुत बड़ा ऐसा कानून व्यवस्था का उल्लंघन हो सकता है और काफ़ी लोगों की जान को खतरा भी हो सकता है। तो इसीलिए जो पुलिस होती है वो बिना किसी एफआईआर के, बिना पूछताछ के, बिना वारंट के कुछ समय के लिए, एक टाइम निर्धारित होता है, कुछ टाइम के लिए फोर्टीन डेज आई थिंक होता है, फोर्टीन डेज के लिए आपको हिरासत में लेती है। ये डेज आप एक बार चेक कर लें। और तो इसी को बोलते हैं प्रिवेंटिव डिटेंशन। तो प्रिवेंटिव डिटेंशन का मीन आप समझ गए क्या होता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा डिटेंशन विदाउट इंटेरोगेशन, यानी बिना इंटेरोगेशन के जो डिटेंशन की जाती है उसे बोलते हैं प्रिवेंटिव डिटेंशन। आई होप कि आप समझ गए हैं। चलिए नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। The constitution of India describe India as union of state, quasi federal, a federation of state and union territories, a unitary state. तो इंडिया को जो कॉन्स्टिट्यूशन में डिस्क्राइब किया गया है वो क्या डिस्क्राइब किया गया है कि इंडिया एक यूनियन ऑफ स्टेट है, यानी कि राज्यों का संघ है। ये आपने अगर हिंदी में पढ़ा होगा पॉलिटी को तो भी आपने ये शब्द सुना होगा, और अगर आपने इंग्लिश में पढ़ा होगा तब भी आपने सुना होगा कि भारत राज्यों का संघ है, यानी India is a union of states, यानी बहुत सारे स्टेट्स को यूनियट करके इंडिया बना है। तो इसी बोल, इसे बोलते हैं India is a union of state. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option A. Persons may change but rules should not change is the principle of, कहने का मतलब है कि लोग बदल जाते हैं लेकिन रूल्स नहीं बदलते। तो ये कहाँ पर प्रिंसिपल दिया गया है? कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट में, एब्सोल्यूट मोनार्की में, अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन में या फिर रिपब्लिक में। तो ये बात आपको देखने को मिलेगी कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट में, क्योंकि आप देखते होंगे कि लोग बदल जाते हैं, यानी जैसे कि आप देखते होंगे कि प्रधानमंत्री पाँच साल के लिए बनते हैं और उसके बाद वो चेंज हो जाते हैं और नए पीएम आते हैं, बट जो रूल्स होते हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशन, जो संविधान है, वो हमारा सेम रहता है। तो पर्सन में change but rules should not change, ये कहाँ पर प्रिंसिपल है? कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट में।
What is the basics of classification of government as unitary and federal? यानी यूनिटरी एंड फेडरल जो गवर्नमेंट होती है, इन दोनों गवर्नमेंट के बीच में अंतर बताना है आपको, क्लासीफाई करना है। क्या ये relationship between legislature and executive के माध्यम से पता चलता है, relationship between centre and state, relationship between executive and judiciary and relationship between legislature, executive and judiciary. तो ये बात आपको अच्छे से ध्यान रखनी है। देखिए यूनिटरी का मतलब होता है कि इंडिया मेन होगा, लेकिन उस उसके साथ कई सारे स्टेट मिलकर काम करेंगे। और फेडरेशन का मतलब होता है जहाँ पर स्टेट की पावर ज़्यादा होती है और वो स्टेट मिलकर के एक यूनाइट बनाते हैं। आप यहाँ बात समझिएगा कि यूनिटरी का मतलब होता है कि ये पूरा इंडिया है और इसमें आपने स्टेट बनाए हैं, और फेडरल का मतलब होता है कि ये बहुत सारे स्टेट्स अलग अलग हैं और ये आपस में मिलकर एक देश बना रहे हैं। तो इसका आंसर होगा relationship between centre and state, यानी सेंटर एंड स्टेट में जिस प्रकार के रिलेशंस होते हैं वो आपके यूनिटरी एंड फेडरल सिस्टम के क्लासिफिकेशन को दिखाते हैं। तो ये हमारा इसका बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। में ज़रूर बताइएगा। वीडियो यदि आपको थोड़ा सा भी पसंद आ रहा हो, नॉलेजेबल लग रहा हो और आपके काम का लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और पीडीएफ के लिए टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Who among the following is not a member of the drafting committee of Indian Constitution? Indian Constitution बनाते समय जो ड्राफ्टिंग कमेटी बनी थी उसमें कौन इनमें से मेंबर नहीं था? बी आर अंबेडकर जी यानी भीमराव अंबेडकर जी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, अलादी कृष्णस्वामी, गोपालचारी अयंगर। तो आपको ध्यान ये रखना है कि जब ड्राफ्टिंग कमेटी बनी थी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने के लिए तो सेवन मेंबर्स थे। तो सेवन में यहाँ पर तीन मेंबर यहाँ पर दिए गए हैं, जिसमें से है भीमराव अंबेडकर जी थे, अलादी कृष्णस्वामी थे एंड गोपालचारी अयंगर थे। तो कौन नहीं था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद नहीं थे और यहाँ पर नॉट ही पूछा गया है। तो ऑप्शन हमारा बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ये नॉट आप देख रहे हैं। लास्ट में आपको मुझे बताना है कि आपके कितने क्वेश्चन यहाँ पर ठीक हो रहे हैं। India divided book written by who? तो इंडिया डिवाइडेड बुक किसने लिखी? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने, जवाहरलाल नेहरू ने, बाल गंगाधर तिलक ने या अटल बिहारी वाजपेयी ने? तो इंडिया डिवाइडेड बुक लिखी गई है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा, जो कि भारत के फर्स्ट प्रेसिडेंट भी रहे। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। Which type of democracy do we India do we follow in India? तो कौन सी डेमोक्रेसी इंडिया में फॉलो होती है? डायरेक्ट, रिप्रेजेंटेटिव, प्रेसिडेंशियल या डिक्टेटरशिप? तो आई होप कि ये तो बहुत ही आसानी से आप जानते होंगे। भारत में जो डेमोक्रेसी होती है उसमें आप देखते होंगे कि लोग, यानी प्रियम्बल आपने पढ़ी होगी ना, we the people of India, preamble यहीं से स्टार्ट होती है। तो भारत के जो लोग होते हैं वो चुन करके हमारे राष्ट्र, हमारे प्रधानमंत्री, हमारे जो मंत्रिमंडल है उसे बनाती है, हमारे विधायक वगैरह, एमपीज वगैरह को बनाती है। तो यहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी आपको देखने को मिलती है, क्योंकि ये लोग स्टेट के जो लोग एमपी वगैरह बनते हैं वो एक स्टेट को ही रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। तो ऑप्शन हो जाएगा बी हमारा सही। Which one of the following is a political right? इसमें से कौन सा पॉलिटिकल राइट है? Right to freedom, right to equality before law, right to contest election या राइट टू लाइफ। तो पॉलिटिकल राइट तो आप समझ ही गए होंगे, राइट टू कॉन्टेस्ट इलेक्शंस, यानी इलेक्शन में कॉन्टेस्ट करना ही ये हमारा पॉलिटिकल राइट माना जाता है।
Consent of people means consent of, तो कंसेंट ऑफ का मतलब क्या होता है? A few people, all people, little of the people या मेजोरिटी ऑफ द पीपल। तो ये आपको ध्यान रखना है कि जो कंसेंट ऑफ द पीपल का मतलब होता है मेजोरिटी ऑफ द पीपल। ये जो टर्म्स हैं ये आपको पॉलिटी में देखने को मिलते हैं। लॉ में भी आप ये पढ़ते होंगे, जैसे जो एल बी वगैरह करते हैं उन्होंने भी ये कंसेंट वगैरह सेंटेंसेस जो होते हैं, टर्म्स होते हैं, ये पढ़े होते हैं। और पॉलिटी अगर आप पढ़ते हैं तो इसमें भी आपको ये टर्मिनोलॉजीज देखने को मिलती हैं। No person shall be a citizen of India if he has, कोई पर्सन इंडिया का सिटीजन नहीं हो सकता अगर lived in a foreign country for more than five years, अगर वो फॉरेन कंट्री में पाँच साल से ज़्यादा समय तक रहता है। Voluntary acquired citizenship of another country, अगर उसने खुद से किसी और कंट्री की सिटीजनशिप ले ली है। Been convicted by a foreign court of law, या फिर वो फॉरेन कोर्ट ऑफ लॉ को कन्विक्ट करता है, या accepted employment in another country, या किसी और कंट्री में उसने एम्प्लॉयमेंट को एक्सेप्ट कर लिया है। तो कोई पर्सन इंडिया का सिटीजन नहीं होगा अगर उसने खुद से किसी दूसरे कंट्री की सिटीजनशिप स्वीकार कर ली है, voluntary required citizenship of another country. Option B is right. In the constitution of India the fundamental rights formed a part of the original constitution, were added by the fourth amendment, were added by parliament in 152, were added under the 42nd amendment. तो जो फंडामेंटल राइट्स कॉन्स्टिट्यूशंस में ऐड किए गए तो वो तो स्टार्टिंग से ही थे, अलग से तो उसे ऐड नहीं किया गया। फंडामेंटल राइट्स यानी हमारे मूल अधिकार, तो मूल अधिकार जो भी हमारे हैं, right to freedom, right to equality, ये तो स्टार्टिंग से ही है। तो ये क्या हो जाएगा, formed a part of the original constitution. Option A हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। To which category right to vote belongs? Right to vote किस कैटेगरी को बिलोंग करता है? Human right, natural right, political right या सिविल राइट। तो वोट करने का अधिकार कैसा अधिकार है? ये पॉलिटिकल राइट है, राजनीतिक अधिकार है। The term fraternity in the preamble of Indian constitution means sense of, तो जो प्रियम्बल में यानी प्रस्तावना में ये जो फ्रेटर्निटी शब्द दिया गया है ये क्या है? प्रियम्बल यानी प्रस्तावना में जो फ्रेटर्निटी का शब्द है वो क्या है? स्टेटहुड है, फ्रेंडलीनेस है, ब्रदरहुड है या लव एंड अफेक्शन है? तो आई होप कि आपको ये पता होगा, इसका मतलब होता है ब्रदरहुड, भाईचारा। फ्रेटर्निटी का हिंदी में अगर मतलब बताएं तो क्या मतलब होता है? भाईचारा। अगर क्वेश्चन आपको पसंद आ रहे हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए और लास्ट में आपको मुझे कमेंट में बताना है कि आपके कितने क्वेश्चन ठीक होते हैं। Rajya Sabha enjoys more power than the Lok Sabha in case of, Rajya Sabha Lok Sabha से ज़्यादा पावर इंजॉय करती है किस केस में? मनी बिल्स के टर्म्स में, नॉन मनी बिल्स में, अमेंडमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में या setting of new all India services में। तो राज्यसभा की पावर लोकसभा से ज़्यादा है setting up a new all India services की। तो ऑल इंडिया सर्विसेज कौन होती हैं? जैसे कि आप आईएएस की प्रिपरेशन कर रहे हो, यूपीएससी की, या फिर आईपीएस की, आईएफएस की, इंडियन फॉरेन सर्विसेज। ये जो ऑल इंडिया सर्विसेज होती हैं इसका जो सेटिंग अप करने के लिए जो नए रूल्स बनाने का जो पावर है वो राज्यसभा के पास ज़्यादा है लोकसभा के मुताबिक।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे। Representation of any state in Rajya Sabha is according to, तो राज्यसभा की रिप्रेजेंटेशन किसी भी स्टेट में किस आधार पर होती है? Population of state, area of state, number of representative in Lok Sabha from the state या fixed number of candidate from each state. तो I hope कि ये तो बहुत ही ईजिली जानते होंगे आप कि जैसे आप जानते हैं कि यूपी में ज़्यादा जनसंख्या रहती है तो वहाँ की जो राज्यसभा है उसकी जो सीट्स हैं वो भी ज़्यादा हैं, तो पॉपुलेशन के आधार पर ही राज्यसभा का रिप्रेजेंटेशन होता है। ऑप्शन ए हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। By which bill does the government process collection of revenue, किस बिल से गवर्नमेंट रेवेन्यू को कलेक्शन करती है वन ईयर में? फाइनेंस बिल से, मनी बिल से, सप्लीमेंट्री बिल से, नन ऑफ द अबव, या इनमें से कोई भी नहीं। तो ये तो I hope आप जानते होंगे कि फाइनेंस बिल, वित्तीय बिल जो होता है वो रेवेन्यू कलेक्शन का काम करता है गवर्नमेंट के लिए। The council of minister does not include, ministry of council में किसको नहीं इंक्लूड किया जाता है? कैबिनेट मिनिस्टर्स को, मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट को, कैबिनेट सेक्रेटरी को या मिनिस्टर्स विदाउट पोर्टफोलियो को। तो ये तो I hope कि आप जानते होंगे कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में कैबिनेट मिनिस्टर्स आते हैं, मिनिस्टर ऑफ स्टेट्स आते हैं, मिनिस्टर विदाउट पोर्टफोलियो भी आते हैं, सिर्फ कैबिनेट सेक्रेटरी नहीं आते। तो ऑप्शन हमारा सी यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। Which innovative discussion process is introduced by the Indian Parliament to the world parliament system? यानी कौन सा इनोवेटिव डिस्कशन प्रोसेस है? आप जानते होंगे कि पार्लियामेंट में डिस्कशन होते हैं जिसमें क्वेश्चन आवर, जीरो आवर, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो कौन सा इनोवेटिव डिस्कशन प्रोसेस है जो कि इंडिया में, अ, इंडिया, इंडियन पार्लियामेंट ने वर्ल्ड पार्लियामेंट सिस्टम के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया? Zero hour, question hour, resolution या प्रेसिडेंशियल स्पीच। तो ये होता है जीरो आवर। एक घंटे का टाइम होता है जिसमें एमपीज जो होते हैं उसे, अ, जो मेन गवर्नमेंट होती है उसे क्वेश्चंस पूछ सकती है। एक घंटे का टाइमिंग होता है बारह से एक बजे का। Which item out of the following is contained in the concurrent list? देखिए तीन तरीके की लिस्ट होती है, यूनियन लिस्ट यानी संघ सूची, स्टेट लिस्ट यानी राज्य सूची और कंकरेंट लिस्ट यानी कि समवर्ती सूची। तो कंकरेंट लिस्ट में इसमें से कौन सा आइटम फॉलो नहीं होता, लिस्टेड नहीं है उसमें? Agriculture, trade union, market and fairs and tolls. तो कंकरेंट लिस्ट में एग्रीकल्चर आता है, मार्केट फेयर्स आते हैं, टोल्स भी आते हैं, ट्रेड यूनियंस नहीं आते क्योंकि ट्रेड यूनियन के ऊपर जो भी रूल्स बनाती है वो बनाती है यूनियन यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट। तो ऑप्शन हमारा बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। The power to create to abolish the upper house of the state legislature belong to, देखिए इसमें कहा गया है कि ऐसी पावर जो अपर हाउस को एबॉलिश करने के लिए क्रिएट की जाती है स्टेट लेजिस्लेचर के द्वारा बिलोंग्स करती है। तो कौन सी पावर है वो? गवर्नर इस पावर को होल्ड करता है, हाई कोर्ट, पार्लियामेंट या स्टेट लेजिस्लेचर। तो I hope कि ये आपको पता होगा, the power to create to abolish the upper house यानी अपर हाउस को एबॉलिश करने का power of the state legislature, state legislature के पास है, किसके, किसके बिलोंग्स पे?
पार्लियामेंट के बिलोंग्स पे, यानी पार्लियामेंट चाहे तो अपर हाउस को एबॉलिश कर सकती है। पार्लियामेंट और presidential government can be distinguished mainly by, तो पार्लियामेंट्री सिस्टम और प्रेसिडेंशियल सिस्टम, देखिए पार्लियामेंट्री सिस्टम जो हमारे इंडिया में चलता है जहाँ पर एक प्राइम मिनिस्टर और एक प्रेसिडेंट होता है, और प्रेसिडेंशियल सिस्टम जो यूएसए में चलता है जहाँ पर प्राइम मिनिस्टर नहीं होते, सिर्फ प्रेसिडेंट होते हैं। तो इन दोनों के बीच में अंतर क्या होता है? क्या एक फेडरल नेचर होता है इसका अंतर, या एम्प्लॉय एम्प्लॉय रिलेशनशिप, या the rigidity of the constitution, ये कॉन्स्टिट्यूशन बहुत रिजिड है, या फिर द लेजिस्लेचर एग्जीक्यूटिव रिलेशनशिप। तो इसके बीच जो अंतर है वो डिस्क्राइब होता है द लेजिस्लेचर एग्जीक्यूटिव रिलेशनशिप के द्वारा, यानी कानून बनाने वाला और कानून को एग्जीक्यूट करने वाले के बीच में जो अंतर है वो डिफाइन करता है पार्लियामेंट एंड प्रेसिडेंशियल गवर्नमेंट को। आई होप कि क्वेश्चंस आपको पसंद आ रहे हैं और अच्छे से सब समझ में आ रहा है। One feature is common to the following bodies, एक फीचर होता है कॉमन इन बॉडीज में, किन में? सुप्रीम कोर्ट में, इलेक्शन कमीशन में, यूपीएससी में या ऑफिस ऑफ कैग में। तो वो कौन सा फीचर है? They are extra constitutional bodies, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज की एक्स्ट्रा है, मतलब संविधान की एक्स्ट्रा बॉडीज हैं। दे आर एडवाइजरी बॉडीज, ये एडवाइस करती हैं, देखिए एडवाइस तो सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट करता है। और they are controlled by legislature, क्या ये लेजिस्लेचर के द्वारा कंट्रोल्ड होती हैं, या फिर दे आर कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज, या फिर ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ हैं। तो ये इसका आंसर आप जान गए होंगे कि ये सारी की सारी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ हैं, यही कॉमन फीचर है इन बॉडीज़ का, यानी इन संस्थाओं का। तो ऑप्शन डी हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। द ब्यूरोक्रेसी परफॉर्म, देखिए आप आईएएस की यदि तैयारी कर रहे हैं तो आप नौकरशाह बनने वाले हैं, और नौकरशाह को इंग्लिश में बोलते हैं ब्यूरोक्रेसी। आई होप कि आपने सुना होगा ये शब्द, बहुत सी मूवीज़ में भी ये जो शब्द है ये आता रहता है। तो ब्यूरोक्रेसी क्या काम करती है? अब आप आईएएस बनेंगे तो आपको पता भी तो होना चाहिए ना कि ये काम क्या करना होता है। क्या ये केवल एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन करती है, यानी केवल प्रशासनिक काम करती है, ओनली लेजिस्लेटिव फंक्शन करती है, यानी केवल कानून बनाने का काम करती है, ओनली जुडिशियल फंक्शन करती है, यानी केवल जो जुडिशियल फंक्शन है, यानी जो निर्णय करने न्याय करने का काम है वो करती है, या administrative as well as quasi judicial या क्वासी लेजिस्लेटिव फंक्शन करती है। तो जो ब्यूरोक्रेसी होती है वो सारे के सारे काम करती है administrative as well as quasi judicial and quasi legislative, यानी कि आप समझ सकते हैं कि कितना भारी भरकम काम है, इसीलिए ये एग्जाम भी बहुत भारी भरकम होता है आईएएस का। आई होप कि आप समझ गए होंगे। Equality before law in India is derived from, equality before law हमने इंडिया में पढ़ा हुआ है हमारे फंडामेंटल राइट्स में, तो ये कहाँ से आया? केस लॉ से, कॉन्स्टिट्यूशन से, गांधीयन फिलोसफी से या पॉलिटिक्स से? तो ये आया कॉन्स्टिट्यूशन, यानी हमारे भारतीय संविधान से। आपने भारतीय संविधान में ही पढ़ा है ना इक्वालिटी बिफोर लॉ, यानी लॉ के ऊपर सब समान है, लॉ के आगे सब समान है, ये होता है इक्वालिटी बिफोर लॉ। तो ये हमारे यहाँ पर 25 क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं और आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि ये 25 क्वेश्चंस में से आपके कितने, इन 25 क्वेश्चंस में से आपके कितने क्वेश्चन ठीक होते हैं।
इसकी जो पीडीएफ है ये आपको हमारे टेलीग्राम पे मिल जाएगी, तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में आप ज़रूर एक बार चेक कर लें। और वीडियो यदि पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इसी तरह की वीडियो आपको लगातार मिलती रहेंगी। लास्ट मौका है आपके पास, अगर आप APFC के लिए कंप्लीट पीडीएफ पैकेज लेना चाहते हैं जिसमें इन Subjects की पीडीएफ आपको मिल जाएगी तो 499 में, तो आप हमें ईमेल पे संपर्क कर सकते हैं। ईमेल का भी जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और EO AO के लिए अगर आप कंप्लीट पीडीएफ पैकेज लेना चाहते हैं इन Subjects का, तो वो आपको मात्र 399 में मिल जाएगी। और किसी एक सब्जेक्ट की पीडीएफ आप लेना चाहते हैं तो आपको 200 में मिल जाएगी। तो आप ईमेल पे ज़रूर संपर्क कर लें अगर आप किसी भी सब्जेक्ट की पीडीएफ हमसे लेना चाहते हैं। अदरवाइज जितनी भी फ्री पीडीएफ्स हैं वो आपको हमारे टेलीग्राम पे मिल जाएंगे, तो टेलीग्राम को आप जरूर ज्वाइन कर लें। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.